नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। आप सभी का स्वागत अभिनंदन है टीटी फैमिली शिक्षकों के परिवार Jaiswal Coaching Center पर, पावर्ड बाय शिक्षा ही प्रकाश है। दोस्तों आज की क्लास में हम बात करने वाले हैं आपके MPTET grade 2 science के चैप्टर रहेगा, साइंस की क्लास रहेगी और यह क्लास नंबर आपकी 5 होने वाली है। न्यू एग्जाम पैटर्न के अकॉर्डिंग, संभावित प्रश्नों के अकॉर्डिंग, आपके ऑनलाइन एग्जाम क्लास के अकॉर्डिंग, एग्जाम के अकॉर्डिंग सभी तैयार हो जाइए। इसमें हम 30 प्रश्न करेंगे। इसके पहले ऑलरेडी 4 क्लास कंप्लीट कर चुके हैं, जिसका आई बटन पे ऑलरेडी लिंक दे दिया गया है। तो क्या सभी लोग तैयार हैं? सभी लोग एक बार कमेंट करके बता दीजिए। सभी लोग कमर कस लीजिए, तैयार हो जाइए। ये 30 महत्वपूर्ण प्रश्नों को अटेंड करने के लिए विथ डिटेल के साथ, विथ कंक्लूजन के साथ संपूर्ण तैयारी आपका प्रिपरेशन करेंगे। आपके 120 में से 100 प्लस यहाँ पे अंक पक्का करना है। तो सभी लोग तैयार हो जाइए। आज की क्लास का जो है पहला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है। दोस्तों पहला प्रश्न है कि वायुमंडल में उपस्थित सबसे हल्की गैस कौन सी होती है? हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन या नियान गैस। सभी लोग बताइए। बहुत ही सिंपल साधारण से प्रश्न से शुरुआत कर रहे हैं इस क्लास को, ताकि अब आप सभी लोग कनेक्ट हो सकें, कमेंट कर सकें। तो वायुमंडल में उपस्थित जो सबसे हल्की गैस हमारी होती है वह होती है हाइड्रोजन। किसकी बात करेंगे? हाइड्रोजन। जी हाँ दोस्तों, हाइड्रोजन एक जो है रंगहीन, गंधहीन, एक अधात्विक, स्वादहीन, अत्यधिक ज्वलनशील गैस है। यह आवर्त सारणी के सबसे हल्की गैस है, जिसका परमाणु क्रमांक 1 होता है। इसके बाद है आपका दूसरा प्रश्न। दूसरा प्रश्न जो स्क्रीन पर दिया गया है ऑलरेडी आपके प्रश्न दिया गया है दोस्तों कि निम्नलिखित में से कौन दुनिया की सबसे जहरीली गैस है? Methyl isocyanide, silver bromide, carbon monoxide, sulphur dioxide की बात करते हैं। तो दुनिया की सबसे जहरीली गैस की अगर बात करते हैं तो सभी लोग जानते हैं कार्बन मोनोऑक्साइड। जी हाँ दोस्तों, कार्बन मोनोऑक्साइड एक अत्यधिक जहरीली, गंधहीन, स्वादहीन और रंगहीन गैस है। कार्बन मोनोऑक्साइड का रासायनिक सूत्र सीओ होता है, सभी जानते हैं। इसके साथ ही हम बात करेंगे आपके अगले प्रश्न की। दोस्तों पृथ्वी की पपड़ी पर सबसे प्रचुर मात्रा में मौजूद दुर्लभ गैस कौन सी है? आर्गन, नियॉन, जी आपकी जीनान या रेडान गैस की बात करते हैं। सभी कमेंट कीजिएगा। जी हाँ मेरे प्यारे प्यारे मित्र, मेरे टीचर्स, मेरे शिक्षक बंधु, भाई बहन, जिनका सपना है टीटी एग्जाम को एक से एक परसेंट फतेह करना, सभी यहाँ पे कमेंट कीजिएगा, फीडबैक कीजिएगा। Jaiswal sir आप सभी का अभिनंदन स्वागत करते हैं। दोस्तों पृथ्वी की पपड़ी सबसे प्रचुर मात्रा में मौजूद दुर्लभ गैस हमारी कौन सी कहला जाती है? वह कहला जाती है आर्गन। किसकी बात करेंगे? आर्गन गैस की बात करेंगे। आर्गन पृथ्वी की पपड़ी में सबसे प्रचुर मात्रा में पाई जाती है, जिसमें जीरो दशमलव जीरो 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 एक पाँच प्रतिशत परत है। इसके साथ बात करेंगे अगले प्रश्न की।
अगला जो प्रश्न दिया गया है बहुत ही इंटरेस्टेड प्रश्न दिया गया है। इस इंटरेस्टेड प्रश्न पर आपका फीडबैक जानेंगे कि निम्नलिखित में से पृथ्वी की सतह पर सर्वाधिक मात्रा में कौन सा तत्व पाया जाता है? हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, नियान या आर्गन की बात करते हैं। तो निम्नलिखित में से पृथ्वी की सतह पर सर्वाधिक मात्रा में कौन सा तत्व जो है पाया जाता है और वह हमारा कहलाता है ऑक्सीजन। पृथ्वी की सतह की अगर बात करते हैं। इसके साथ अगला प्रश्न है, हमारी पृथ्वी में सबसे अधिक मात्रा में कौन सी धातु मौजूद है? क्या वह लोहा धातु है, एल्युमिनियम है, तांबा है, जिंक है? सभी बताइए। जी हाँ, कमेंट बॉक्स बिल्कुल ओपन है, फीडबैक आप लोग कर सकते हैं। प्रत्येक भाई बहन गहनी कमेंट बॉक्स नीचे है, फटाफट कमेंट कीजिए, फीडबैक कीजिए। आपका कमेंट हम यहाँ पे देख पा रहे हैं, फीडबैक कर पा रहे हैं। तो हमारी पृथ्वी में सबसे अधिक मात्रा में कौन सी धातु मौजूद है और वह धातु हमारी कौन सी कहला जाती है? एल्युमिनियम। सेकंड ऑप्शन सही हो जाएगा। एल-, एल्युमिनियम जो है पृथ्वी की परत में सबसे प्रचुर मात्रा में पाई जाने वाली धातु है। यह कभी प्रकृति में मुक्त रूप से नहीं पाया जाता है और यह बॉक्साइट एल्युमिनियम अयस्क में मौजूद होता है। और एल्युमिनियम का परमाणु क्रमांक या परमाणु संख्या कितना होता है? थर्टीन्थ। इसके साथ अगला प्रश्न, अगला प्रश्न स्क्रीन पर है कि निम्नलिखित में से कौन एक जैविक अम्ल है? कार्बनिक अम्ल, नाइट्रिक अम्ल, सल्फ्यूरिक अम्ल, ऑक्जेलिक अम्ल। जी हाँ, यहाँ पे पूछा जा रहा है दोस्तों किसके अम्ल की बात करेंगे? जैविक अम्ल पूछा जा रहा है। और जैविक अम्ल जो हमारा हो जाता है ऑप्शन नंबर फोर्थ यहाँ पे सही हो जाएगा, ऑक्जेलिक अम्ल हो जाता है। तो यहाँ पे हमारा कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? फोर्थ ऑप्शन, ऑक्जेलिक अम्ल की बात करते हैं दोस्तों। आज एक ऑक्जेलिक अम्ल जो होता है ये कार्बनिक अम्ल, वे कार्बनिक यौगिक हैं जिनमें अम्लीय गुण होता है। इनमें से कार्बोक्सिलिक अम्ल सर्वाधिक आम में होता है, सल्फोनिक अम्ल एल्कोहल में होता है और अन्य कार्बनिक अम्ल होते हैं। कार्बनिक अम्ल प्राय फलों के किसमें पाया जाता है? फलों के रसों में ज़्यादातर पाया जाता है। किसकी बात करेंगे हम? कार्बनिक अम्ल की बात करते हैं। इसके साथ अगला प्रश्न है, हमारे मुंह के पार्श्व भाग में स्थित टॉन्सिल का मुख्य कार्य क्या होता है? लाल का निर्माण करना, लार के बाद रोगाणुओं का विनाश करना, हार्मोन्स का स्रावण करना या खमीर का स्राव बात करते हैं। सभी कमेंट कीजिएगा। हमारे मुंह में पार्श्व भाग में देखते होंगे स्थित एक टॉन्सिल का मुख्य कार्य होता है, उसका मुख्य कार्य होता है रोगाणुओं का विनाश करना। ठीक है, आई होप सभी प्यारे मित्र प्रत्येक प्रश्न को समझ रहे हैं, फीडबैक कर रहे हैं। इसके साथ अगला प्रश्न है कि दो या दो से अधिक धातुओं के मिश्रण को क्या कहा जाता है? बहुत ही सिंपल सी बात है, जब दो या दो से अधिक धातुएं मिश्रण होंगी, ठीक है, तो वहां पे क्या बन जाता है?
हमारा मिश्र धातु बन जाता है। और मिश्र धातु के अनेक एग्जाम्पल उदाहरण होते हैं। मिश्र धातु का पहला एग्जाम्पल कांसा होता है, दूसरा पीतल है, टांका या सोल्डर, ये हमारी मिश्र धातुएं कहलाती हैं। इसके साथ अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ क्लोरीन के साथ अभिक्रिया करके ब्लीचिंग पाउडर का उत्पादन करता है? बुझा हुआ चूना, बिना बुझा चूना, चूना पत्थर या जिप्सम की बात करते हैं। तो कौन सा पदार्थ क्लोरीन के साथ अभिक्रिया करके ब्लीचिंग पाउडर का उत्पादन करता है? सभी लोग बताइए, ऑप्शंस आपके स्क्रीन पर है। क्या हम बुझा बिना बुझा चूना बात करते हैं, चूना पत्थर, जिप्सम या बुझा हुआ चूना? तो राइट ऑप्शन यहाँ पे हमें सेकंड ऑप्शन की बात करेंगे, बिना बुझा हुआ चूने की बात करेंगे। बिना बुझा हुआ चूना जो है पदार्थ क्लोरीन के साथ अभिक्रिया करके ब्लीचिंग पाउडर का जो है उत्पादन कर देता है। इसके साथ अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किसकी आयु का पता लगाने के लिए रेडियो कार्बन डेटिंग का उपयोग किया जाता है? भवनों की, जीवाश्म की, पत्थर की या शिशुओं की बात करते हैं। सभी कमेंट कीजिएगा। तो निम्नलिखित में से किसकी आयु का पता लगाने के लिए रेडियो कार्बन डेटिंग का उपयोग किया जाता है? जी हाँ दोस्तों, रेडियो कार्बन डेटिंग की बात करते हैं। तो कौन सा ऑप्शन यहाँ पे आपका सही हो जाएगा? तो हम बात करेंगे आपके जीवाश्म की बात करेंगे। जी हाँ दोस्तों, जीवाश्म की रेडियो कार्बन काल निर्धारण तकनीक का उपयोग जीवाश्म की आयु का पता लगाने के लिए किया जाता है। और रेडियो कार्बन काल निर्धारण को कार्बन काल निर्धारण या कार्बन 14 काल निर्धारण भी कहा जाता है। ये चीज़ें भी आप लोगों को नोट करते जाना है। टेलीग्राम से जुड़ जाइएगा आप, फ्री में नो पीडीएफ फाइल प्राप्त कीजिएगा। साथ ही साथ दोस्तों, आपने इंस्टाग्राम फेसबुक पेज को फॉलो नहीं किया है तो अवश्य कर लीजिएगा, क्योंकि इन्फॉर्मेशन आपको यहीं से मिलती है। jaiswal sir से आप लोग कनेक्ट यहीं से डायरेक्टली हो सकते हैं। अपने जो भी क्वेश्चन है आप डायरेक्टली हमसे कर सकते हैं, चैट कर सकते हैं। तो इंस्टाग्राम पे जरूर फॉलो कर लीजिएगा। दोस्तों, यदि लाल और हरे रंग को आपस में मिला दिया जाए तो निम्नलिखित में से कौन सा रंग बन जाता है? जी हाँ, किसको रंग मिला-, मिलाना है? यदि लाल और हरा रंग को आपस में मिलाना है, लाल और हरे को मिलाना है, कौन सा रंग बन जाता है? पीला, लाल, सफेद या मंजेटा रंग बन जाता है। तो लाल और हरा रंग मिला देंगे तो हमारा कौन सा रंग, रंग बन जाता है? पीला रंग बन जाता है। इसके बाद अगला प्रश्न है कि पशुओं में किसके कारण खुरपका और मुंहपका रोग होता है? जीवाणुओं के कारण, प्रोटोजोआ के कारण, विषाणुओं के कारण या कीट के कारण होता है। पशुओं में किसके कारण खुरपका और मुंहपका रोग होता है? सभी बताइए।
तो हम बात कर रहे हैं किसकी बात करेंगे? विषाणुओं के कारण। जी हाँ दोस्तों, विषाणु खुरपका मुंहपका रोग कीड़े से होता है, जिसे आंखें नहीं देख पाती हैं, इसे विषाणु कहते हैं। जो हमारी आंखें नहीं देख पाती इसे विषाणु कहते हैं। यह रोग किसी भी उम्र की गाय व भैंस में हो सकता है। हालांकि यह रोग किसी भी मौसम में हो सकता है, यह भी आपकी इंपॉर्टेंट बात है। मौसम यहाँ पे निर्धारित नहीं है कि बारिश के मौसम के, ठंड मौसम में, गर्म मौसम में, कोई किसी भी मौसम में हो सकता है। अगला प्रश्न है, ट्यूबलाइट में मुख्यतः कौन सी गैस भरी जाती है? आर्गन और मीथेन, पारे का वाष्प और आर्गन, हीलियम और पारे का वाष्प, हीलियम और आर्गन की बात करते हैं। तो ट्यूबलाइट में मुख्यतः कौन सी गैस भरी जाती है सभी लोग बताइएगा। वह पारे का वाष्प और आर्गन भरा जाता है। इसी के साथ अगला प्रश्न है कि ठोस की शुद्धता का निर्धारण किसके द्वारा किया जाता है? क्वथनांक बिंदु के द्वारा, हिमांक बिंदु के द्वारा, गलनांक बिंदु के द्वारा या इनमें से कोई नहीं। सभी कमेंट कीजिएगा। जी हाँ दोस्तों, आपका कमेंट फीडबैक आ चुका है कि ठोस की शुद्धता का निर्धारण जो है किसके द्वारा किया जाता है, और वह दोस्तों गलनांक बिंदु के द्वारा किया जाता है, क्योंकि उसको गलाया जाता है, उससे पता चलता चल जाता है कि ये इस वस्तु पर कितना ठोस है, ये वस्तु पे कितना ठोस है, तो गलनांक के द्वारा। भौतिक संतुलन किस सिद्धांत पर कार्य करता है? संगीत के सिद्धांत पर, ऊर्जा संरक्षण के सिद्धांत पर, संवेग संरक्षण के सिद्धांत पर, समानांतर बल के नियम पर। तो भौतिक संतुलन किस सिद्धांत पर कार्य करता है? और वह दोस्तों आपका कौन सा है? वह दोस्तों ऊर्जा संरक्षण के सिद्धांत की नहीं बात नहीं करेंगे, ना ही संगीत की बात करेंगे, ना ही समानांतर की बात करेंगे, बात करेंगे संवेग संरक्षण के सिद्धांत पर। तो समांतर बल के नियम या भौतिक साधारण तुला बलों के आघूर्णों के सिद्धांत पर आधारित होता है, जो इस प्रकार है कि घूर्णी संतुलन की स्थिति में किसी बिंदु या अक्ष के गिर्द सभी वामावर्ती बल आघूर्णों का योग परिणाम में दक्षिणावर्ती बल आघूर्ण योग के बराबर होता है। तो समांतर बल के नियम की बात करेंगे, रूल्स की बात करेंगे। इसके बाद आपका अगला प्रश्न प्यारा सा न्यारा सा प्रश्न आ चुका है कि दोस्तों निम्नलिखित में से किस धातु को चाकू से आसानी से काटा जा सकता है? सोडियम, एल्युमिनियम, पोटेशियम, प्लेटिनम। सभी जानते हैं, लगभग बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, नाइन टेंथ क्लास से पढ़ते आ रहे हैं। किस धातु को चाकू से आसानी से काटा जा सकता है? और वह आपका सभी लोग जानते हैं, सोडियम की बात करेंगे। इसी के साथ अगला प्रश्न बेहतरीन प्रश्न, बेमिसाल प्रश्न है दोस्तों। न्यूलैंड के अनुसार उस समय प्रकृति कितने में कुल कितने तत्व मौजूद थे जब न्यूलैंड ने अपना अष्टक नियम दिया था? न्यूलैंड ने अपना अष्टक नियम दिया था उस समय जो है प्रकृति उस समय प्रकृति कितने में तत्व मौजूद थे? तो जब न्यूलैंड ने अपना अष्टक नियम दिया था उस समय प्रकृति में लगभग दोस्तों 56 तत्व मौजूद थे। जी हाँ, छप्पन तत्वों की बात करें। न्यू न्यूलैंड ने उस समय ज्ञात छप्पन तत्वों को उनके परमाणु भार के बढ़ते क्रम में व्यवस्थित किया। उन्होंने सबसे हल्के तत्व हाइड्रोजन से शुरू किया और थोरियम के साथ समाप्त किया। उन्होंने पाया कि प्रत्येक आठवें तत्व में पहले के समान गुण होते हैं और उन्होंने इसे अष्टक नियम दिया था या अष्टक नियम कहा था। तो किसने कहा था? न्यूलैंड्स ने कहा था। ये भी आप लोगों को नोट कर लेना है। दोस्तों अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किसमें स्थितिज ऊर्जा होगी? बांध के पानी में, उड़ते हुए वायुयान में, गिरता हुआ नारियल में, उपरोक्त में सभी में होगा। तो आप सभी लोग जानते हैं इनमें से किसमें जो है स्थितिज ऊर्जा होगी, वह होगा बांध के पानी में स्थितिज ऊर्जा होगी। ठीक है, ये भी सिंपल सा प्रश्न था, हालांकि सभी लोग समझ गए होंगे इसका राइट आंसर क्या होने वाला था। इसके साथ हम बात करते हैं अगले प्रश्न की। दोस्तों सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण के लिए जी का मान किसने ज्ञात किया? न्यूटन ने, डाल्टन ने, जे जे थॉम्सन ने, हेनरी कैवेंडिश आपके कैवेंडिश ने प्राप्त किया था। तो यहाँ पे हम बात करेंगे सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण जी के मान की बात कर रहे हैं, किसने ज्ञात किया सभी लोग बताइए। तो हम बात करेंगे आपके हेनरी कैवेंडिश की बात करेंगे, फोर्थ ऑप्शन की बात करें। हेनरी कैवेंडिश की बात करें, जी का पहला विश्वसनीय माप हेनरी कैवेंडिश द्वारा उन सत्रह सौ अंठानवे में किया गया था। उन्होंने गणना की कि जी छः दशमलव सात पाँच चार गुणे दस केरा N two M two K G की इनवर्स टू की बात करेंगे। तो क्या लिखा हुआ है सभी लोग जाइए यहाँ पे, eleven N two M two K G की पावर माइनस टू ये लिखा हुआ है। ठीक है, सभी समझ गए हैं। आइए बात करते हैं अगले प्रश्न की। दोस्तों जीवन के भौतिक चरण को खाली स्थान भी कहा जाता है, साइटोप्लाज्म, प्रोटोप्लाज्म, ऑर्गेनेल या उपरोक्त में से कोई नहीं। दोस्तों जीवन के भौतिक चरण को जो है खाली स्थान भी कहा जाता है और वह आपका दोस्तों प्रोटोप्लाज्म की बात करते हैं। इसके साथ अगला प्रश्न है कि हरे पौधे को कुल कितने पोषक तत्वों की आवश्यकता होती है? पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, सभी बताइए। तो जो हरे पौधे होते हैं उनको जो है दोस्तों कुल टोटल सत्रह पोषक तत्वों की आवश्यकता होती है। जी हाँ दोस्तों, पौधों के समान विकास एवं वृद्धि हेतु कुल सत्रह पोषक तत्वों की आवश्यकता होती है। इनमें से किसी एक पोषक तत्व की कमी होने पर पैदावार पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है और भरपूर फसल नहीं मिलती है। कार्बन, हाइड्रोजन व ऑक्सीजन को पौधे और हवा एवं जल से प्राप्त करते हैं। नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटेशियम को पौधे से मिट्टी से प्राप्त होती है और पौधे के विकास के लिए आवश्यक सत्रह पोषक तत्व ये हैं आपके।
जो आपका पहला होता है hydrogen, carbon, nitrogen, phosphorus, potassium, sulphur. इसके बाद calcium, magnesium, manganese, oxygen, chlorine, boron. इसके बाद है आपका लोहा, कॉपर और मोलिब्डेनम, निकिल और जिंक। ये आपके सत्रह टोटल तत्व हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों कि प्रकाश संश्लेषण में निम्नलिखित में से किस तत्व का ऑक्सीकरण होता है? सूर्य का प्रकाश, कार्बन डाइऑक्साइड, जल या क्लोरो, क्लोरोफिल की बात करते हैं। तो आप सभी लोग जानते हैं, समझते हैं, ज्ञानी सर्वव्याख्याता लोग हैं कि प्रकाश संश्लेषण में निम्नलिखित में से जिस तत्व का ऑक्सीकरण होता है वह हमारा कहलाता है जल, एच टू ओ। किसकी बात करेंगे? एच टू ओ जल की बात कर रहे हैं। दोस्तों अगला प्रश्न है कि साबुन को जल में घोलने पर जल के पृष्ठ तनाव पर क्या प्रभाव पड़ता है? बढ़ जाता है, घट जाता है, समाप्त हो जाता है या अपरिवर्तित हो जाता है? तो आप सभी लोग जानते हैं साबुन को जल में घोलने पर जल के पृष्ठ तनाव पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो जल का जो पृष्ठ तनाव होता है दोस्तों वह क्या हो रहता है आपका? बढ़ जाता है। साबुन को जल में अगर घोल देंगे तो जल का पृष्ठ तनाव जो है वो बढ़ जाता है। इसके बाद है अगला प्रश्न, स्वचालित वाहनों में प्रयुक्त द्रव चलित ब्रेक किस सिद्धांत पर कार्य करता है? आर्किमिडीज के सिद्धांत पर, पास्कल के नियम पर, बर्नौली प्रमेय या फैराडे नियम। सारे आप जानते हैं, सारे आप समझते हैं, सारे आपने पढ़ा है। नाइन्थ से लेकर ट्वेल्थ तक ये सारे आपके नियम और सिद्धांत आपने पढ़ा है। स्वचालित वाहनों में प्रयुक्त द्रव चलित ब्रेक किस सिद्धांत पर कार्य करता है, केवल ये आपको बताना है। और ये आपका किस सिद्धांत पर कार्य करता है? पास्कल के रूल्स के अकॉर्डिंग। जी हाँ, स्वचालित वाहनों में प्रयुक्त द्रव चलित ब्रेक जो होता है वह पास्कल के नियम के सिद्धांत पर कार्य करता है। इसके साथ है आपका अगला प्रश्न 55 नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि जल पृष्ठ पर लोहे के टुकड़े के ना तैरने का कारण क्या होता है? कि जल के पृष्ठ पर लोहे का टुकड़ा क्यों नहीं तैरता है, इसका रीजन क्या है ये आपको बताना है। और चार बेहतरीन आपके ऑप्शंस स्क्रीन पर दिए गए। तो सबसे बेहतरीन हमारा एग्जाम्पल्स रीजन है कि लोहे द्वारा विस्थापित जल का भार लोहे के भार से कम होता है, इसलिए जलपृष्ठ लोहे के टुकड़े को ना तैरने का कारण है। लोहे द्वारा विस्थापित जल का भार लोहे के भार से कम होता है, इसलिए लोहा जो है तैरता नहीं है, डूब जाता है। तेल दीप में जो है बत्ती का तेल किस कारण ऊपर उठता है? तेल दीप आप देखते होंगे अक्सर हमारे माता पिता जो बोला करते थे, पहले हम जब बच, बचपन में पढ़ते थे तो मोमबत्ती भी नहीं हुआ करती थी, दिया होता था, मिट्टी के तेल से जलता था दिया, तो वही आपके तेल दीप कहते हैं। तो तेल दीप में आपने देखते होंगे नीचे तेल रहता है, एक कपड़ कपड़े का सूत या डाल दिया जाता है, जिससे क्या है ऊपर जो है जला दिया जाता है तो जलता रहता है, नीचे तेल वह अवशोषित करता रहता है। तो तेल दीप में बत्ती का तेल किस कारण ऊपर उठता है, ये रीजन बताना है। दाब अंतराल के कारण, कोशिकत्व क्रिया के कारण, तेल की निम्न श्यानता के कारण या गुरुत्व बल के कारण होता है। तो ये किसके अकॉर्डिंग होता है? आपके कोशिकत्व क्रिया के कारण होता है। तेल दीप में बत्ती का तेल किस कारण ऊपर उठता है? कोशिकत्व क्रिया के कारण उठता है। अगला प्रश्न है कि वायु के आयतन में जलवाष्प की मात्रा को जाना जाता है। विशिष्ट आर्द्रता के रूप में, सापेक्षिक आर्द्रता के रूप में, मिश्रित अनुपात के रूप में या निष्पेक्ष आर्द्रता के रूप में जाना जाता है। तो वायु के आयतन में जलवाष्प की मात्रा को जाना जाता है, आपके निष्पेक्ष आर्द्रता के रूप में जाना जाता है। फोर्थ ऑप्शन सही हो जाए। इसके साथ अगला प्रश्न है कि हमारी हड्डियों और दांतों का मुख्य संगठक क्या होता है? Calcium bicarbonate, calcium magnesium, calcium nitrate, calcium phosphate. तो हमारी हड्डियों और दांतों का मुख्य जो संगठक कहलाता है वह कैल्शियम फास्फेट कहलाता है। सभी लोग बताइए। जी हाँ, फोर्थ ऑप्शन सही हो जाएगा। इसके साथ ही अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा तत्व हैलोजन में सर्वाधिक प्रभावशाली ऑक्सीकरण करता है? ब्रोमीन, फ्लोरीन, आयोडीन या क्लोरीन की बात करते हैं। तो निम्नलिखित में से कौन सा तत्व जो हैलोजन में सर्वाधिक प्रभावशाली ऑक्सीकरण करता है वह आपका कौन सा कहला जाएगा? सभी लोग बताइए। तो वह हमारा कहला जाता है फ्लोरीन। जी हाँ दोस्तों, इसके साथ आपका अगला प्रश्न है और एक मॉक क्वेश्चन भी करेंगे। दोस्तों, माइकोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है? कवक का, शैवाल का, विषाणु का या पक्षी का अध्ययन किया जाता है? सभी बताइएगा। माइकोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है? तो माइकोलॉजी में आपके दोस्तों किसका अध्ययन किया जाता है? कवक का अध्ययन किया जाता है। माइकोलॉजी जीव विज्ञान की वह शाखा है जिसमें कवकों का अध्ययन होता है और इसमें उनके अनुवांशिक और रासायनिक गुणों तथा उनके वर्गीकरण शामिल होते हैं। और इस क्लास का आप सभी के लिए मॉक क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ चुका है कि निम्नलिखित में से किस विटामिन में कोबाल्ट धातु पाई जाती है? Vitamin A, vitamin B seven, vitamin B twelve, vitamin K. किस विटामिन में जो है कोबाल्ट धातु पाई जाती है? Vitamin A, vitamin B seven, vitamin B twelve, vitamin K. यह आपको कमेंट करके बताना है, आपको फीडबैक करके बताना है। ये आप सभी के लिए मॉक क्वेश्चन के रूप में प्रश्न दिया जा रहा है। सच साथ ही साथ आपने थर्टी प्रश्नों में से कितना स्कोर प्राप्त किया ये भी आपको कमेंट करना है। मैं आपके साथ jaiswal sir मिलता हूँ आपकी अगली क्लास पर। सभी मित्रों को जय हिंद, वंदे मातरम, धन्यवाद सभी का।